जम्मू कश्मीर से विशेष राष्ट्र का दर्जा हटाए जाने के बाद वहां के हालात ठीक नहीं हैं। सरकार और गोदी मीडिया भले यह दिखाने की कोशिश में लगी है कि वहां सब बेहतर है, पहले से अभी तक वहां की स्थिति में सुधार आया है, पर हालात बद से बदतर होते जा रहे हैं। The wire में छपी एक रिपोर्ट के मुताबिक जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट की जुवेनाइल जस्टिस समिति ने मंगलवार को सुप्रीम कोर्ट को बताया कि पाँच अगस्त से अब तक नौ से सत्रह साल के एक सौ चौवालीस नाबालिगों को सुरक्षा कारणों से हिरासत में लिया गया। सुरक्षा बल छोटे छोटे मासूमों को हिरासत में लेने पर मजबूर क्यों हो रही है, वह भी जिनकी उम्र महज नौ साल तक है। बीते पाँच अगस्त को केंद्र सरकार ने जम्मू कश्मीर को विशेष राज्य का दर्जा देने वाले अनुच्छेद तीन सौ सत्तर के अधिकतर प्रावधानों को खत्म कर दिया और राज्य के मुख्य धारा के नेताओं के साथ बड़े पैमाने पर लोगों को हिरासत में ले लिया गया। हिरासत में लिए गए लोगों में एक सौ चौवालीस नाबालिग शामिल थे, उनकी उम्र काफी कम थी। फिलहाल हिरासत में लिए गए एक सौ चौवालीस नाबालिगों में से एक सौ बयालीस नाबालिगों को रिहा किया जा चुका है, जबकि अन्य दो अभी भी किशोर गृह में रखे गए हैं। जे जे समिति ने पुलिस और राज्य की अन्य एजेंसियों द्वारा मिली जानकारी के आधार पर यह रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट को सौंपी। बाल अधिकार कार्यकर्ता मीनाक्षी गांगुली और शांता सिन्हा की याचिका पर सुनवाई करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट की जे जे समिति से उन आरोपों का पता लगाने और उन पर रिपोर्ट सौंपने को कहा था कि जिनमें कहा गया था कि राज्य में गैरकानूनी तौर पर बच्चों को हिरासत में लिया गया। इसके बाद जस्टिस अली मोहम्मद मागरे की अध्यक्षता वाली समिति ने राज्य की एजेंसियों के साथ निचली अदालतों से भी रिपोर्ट मांगी थी। जे जे समिति ने सुप्रीम कोर्ट को यह भी बताया कि उसे किसी भी किशोर की कथित हिरासत पर कोई याचिका नहीं मिली है। हालांकि हाई कोर्ट में उन्हें कुछ याचिकाएं मिली जिसमें हिरासत में लिए गए लोगों के नाबालिग होने की बात कही गई। हालांकि राज्य पुलिस ने यह मानने से साफ इनकार कर दिया है कि उन्होंने किसी नाबालिग को हिरासत में लिया है। पिछले हफ्ते ही जम्मू कश्मीर सरकार ने हिरासत के आदेश को वापस लेते हुए जन सुरक्षा अधिनियम के तहत गिरफ्तार किए गए चार में से एक नाबालिग को रिहा कर दिया था। उस बच्चे को उत्तर प्रदेश के बरेली जेल में सात हफ्तों तक रखा गया था। नमस्कार, नेशनल दस्तक अपनी आर्थिक जरूरतों के लिए हमेशा से यूट्यूब एड्स पर निर्भर रहा है। हमारी काफ़ी वीडियोस को यूट्यूब की तरफ से डीमोनेटाइज कर दिया जाता है, जिसके चलते हमें एड्स नहीं मिल पाती। इसकी वजह से हमें आर्थिक समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। हमें आपके साथ की सबसे ज़्यादा ज़रूरत अब है। पैट्रियन एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिस पर हम और आप बिना रुकावट जुड़ सकते हैं।
इस प्लेटफॉर्म पर आप हमें सीधा फंड कर सकते हैं, जिसका मतलब हुआ कि हम आज़ादी से पत्रकारिता कर पाएंगे। आपसे सीधे फंडिंग पाने का यह भी मतलब हुआ कि हम नैतिक रूप से आपके अधीन हो जाएंगे और आपकी आवाज़ को और बुलंद कर पाएंगे। आप पैट्रियन पर मात्र दो डॉलर करीब एक सौ चालीस रुपये प्रति माह से हमारी सहायता कर सकते हैं। पैट्रियन क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड दोनों ही सपोर्ट करता है। हाँ, जरूरी है कि पैट्रियन के लिए आपके कार्ड पर इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन अलाउड होने चाहिए। अगर आपके कार्ड पर इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन चालू नहीं है तो आप अपने बैंक से संपर्क करके इसको आसानी से चालू करवा सकते हैं। पैट्रियन पेज का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है।
national dastak को देखने वालों से अपील है कि वह नेशनल दस्तक के सपोर्टर फॉर्म को भरें ताकि हम सीधे आपसे जुड़ सकें।
national dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।